नमस्कार मित्रों, कैसे हो? मैं Verma Sir आप सभी का अपने YouTube channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम Exam form के डिटेल्स के बारे में समझेंगे और दूसरा, आज हमारे एग्ज़ाम रूल्स आ चुके हैं तो उसके बारे में भी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अब ये एकदम क्लियर हो चुका है कि फाइनल ईयर की एग्ज़ाम होने जा रही है, ठीक है। तो अब मन में कुछ भी डाउट्स ना रखते हुए आप लोग अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। मैं अपने वीडियो को दो सेक्शन में डिवाइड करूंगा। पहले मैं Exam form के बारे में सारी डिटेल में चीज़ें समझा दूंगा, क्योंकि कुछ बच्चे कंफ्यूजन में हैं। तो दोस्तों, हमारा बेसिक Exam form दो पार्ट में अब डिवाइड हो चुका है। जो बच्चों ने नाइनटीन्थ मई के पहले Exam form भरा है उन्हें केस वन बोल रहे हैं, और जो नाइनटीन्थ मई से ट्वेंटी एट्थ मई के बीच में भरेंगे उन्हें केस टू। तो और एक चीज़ ध्यान रखिए, Exam form कंपलसरी भरना है। ये मत सोचिए कि आपने पिछले सेमेस्टर में एग्ज़ाम नहीं दी थी या फिर आप पिछले सेमेस्टर में एग्ज़ाम में एबसेंट थे और मार्क्स जो है वो पिछले सेमेस्टर के कंसिडर होके आएंगे। ये सब चीज़ें आप छोड़ दीजिए। कंपलसरी अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो आपको Exam form भरना है, that's it. Regular हो, बैकलॉग हो, दस साल फेल हो, बीस साल फेल हो, it doesn't give you any sense, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग स्टार्ट करेंगे केस वन, जो बच्चों ने एटीन्थ मई के पहले Exam form भरा है। तो ये वही केस है दोस्तों जिस प्रकार से आप पहले Exam form भरते थे। यहाँ प्रोसेस होगी, आपको Exam form भरना है SPPU के वेबसाइट पे जाकर, कॉलेज को फीस और Exam form पहुंचाना है, जैसे आपके कॉलेज ने आपको इंस्ट्रक्ट किया होगा, कॉलेज उसे इन्वर्ट कर देगा और आपका काम हो चुका होगा। जस्ट मैं इमेज के टर्म्स में आपको समझा देता हूँ और आप लोग अब अपना स्टेटस भी एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप जब जैसे ही लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद आपको इस प्रकार का पेज दिखेगा। यहाँ पर तीन ऑप्शन है, update profile, exam form and NSS COVID nineteen. तो आप Exam form पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप Exam form पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपको यहाँ पर एक प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, तो आप प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार का फॉर्म दिखेगा। जो बच्चों को ये कंप्लीट दिख रहा है उन्होंने तुरंत कॉलेज में कांटेक्ट कर लेना है, क्योंकि आपका फॉर्म कॉलेज तक नहीं पहुंचा है या फिर आपकी फ़ीस कॉलेज तक नहीं पहुंची है, वो आप एग्ज़ाम फ़ीस देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप कॉलेज वालों से कांटेक्ट कर लेंगे तो कॉलेज वाले उस फॉर्म को इन्वर्ट कर देंगे और इन्वर्ट करने के बाद इस प्रकार से यहाँ पर इन्वर्ट ऑप्शन होना चाहिए। और ये इन्वर्ट ऑप्शन अगर आ जाता है, इसका मीन मीनिंग है आपने Exam form भर दिया है, university को आपका Exam form पहुँच चुका है कॉलेज लॉगिन के थ्रू भी। तो अब आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सेकेंड केस है हमारा नाइनटीन्थ मई वाला। तो नाइनटीन्थ मई के लिए दोस्तों सबसे पहले आप अपना नॉर्मल प्रोसेस है, आप अपना Exam form भर लीजिए जैसे भरते थे। अब उसके बाद आपको चीज़ें चेंज होगी। पहले आप Exam form भरिए, उसके बाद आप कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए, अपना Exam form कॉलेज तक पहुंचाइए, कॉलेज को इन्वर्ट करने बोलिए। इन्वर्ट करने के बाद आप एग्ज़ाम फीस पे कीजिए और वो एग्ज़ाम फीस university को जाएगी। ठीक है, तो 18 तारीख तक जो बच्चों ने फॉर्म भरा है पैसे आपको कॉलेज में देना है, और जो नाइनटीन तारीख से ट्वेंटी एट तारीख तक फॉर्म भरेंगे, कुछ कारणों की वजह से बच्चे फॉर्म नहीं भर पाए, शायद वो गांव चले गए या फिर कुछ उनका वेबसाइट में या फिर फॉर्म ऑप्शंस में कुछ एरर आ रहा था, जो भी कारण हो आपका, आप 19 के बाद अगर फॉर्म भरेंगे तो आपको पहले कॉलेज से कांटेक्ट करना होगा। तो आप लोग भी एक बार अपना स्टेटस एक बार देख लीजिए, जो प्रोसेस मैं बता रहा हूँ वो सुन लीजिए। आपको अपना Exam form के लॉगिन में जाकर लॉगिन करना है और फिर आपको देखना है यहाँ पर Exam form पे क्लिक करना है। जैसे ही आप Exam form पे क्लिक करेंगे तो आपको फिर सेम प्रोसीड का बटन मिलेगा। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको ऐसे कंप्लीट का ऑप्शन मिलेगा। तो फिर से अगर आप लोगों को यहाँ कंप्लीट दिख रहा है तो आप लोगों को कॉलेज को अपना कांटेक्ट करना होगा और उनको इन्फॉर्म करना होगा कि आपको फॉर्म इनवर्ड करें। आपका फॉर्म जैसे ही वो इनवर्ट कर देंगे तो आपको इस प्रकार के अब ऑप्शन दिखेगा कि ये देखिए इनवर्ट दिख रहा है और ये not paid. दोस्तों फिर से एक चीज़ ध्यान में रखिए, not paid में ही आप खुश ना रहिए, आपको पैसे भी पे करने हैं। ऐसा ना ही, ऐसा नहीं है कि आपने इन्वर्ट करवा लिया मतलब आपका काम हो गया। यहाँ प्रोसेस थोड़ी अलग है, यहाँ पर आपको फीस भी पे करनी होगी। तो यहाँ पर देखिए पे ऑनलाइन का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप एग्ज़ाम फीस के आ, पेड वाले सेक्शन में चले जाएंगे, वहाँ पे कर दीजिए फीस और आप वापस आएंगे अपने लॉगिन पे। लॉगिन पे आने के बाद आपकी जैसे ही फीस university में पे हो जाएगी तो आपको जो है फॉर्म इस प्रकार दिखना चाहिए आपका स्टेटस इनवर्ड। ठीक है, अगर आपको inward plus fees not paid अगर आता है तो आपका काम नहीं हुआ है, आपको फीस पे करनी होगी। और फिर जब आपका इनवर्ड हो जाए तो प्योर इनवर्ड ऑप्शन आपको चाहिए, तो ऐसे में आप समझ लीजिए कि Exam form आपने भर लिया है। तो होपफुली दोस्तों मैंने आपको डिटेल में सारे Exam form से रिलेटेड सारी क्वेरी सॉल्व कर दी है। अब हम हमारे दूसरे सेक्शन में आते हैं दोस्तों। हमारे दूसरे सेक्शन में अभी हम डिस्कस करेंगे एग्ज़ाम रिलेटेड रूल्स। तो दोस्तों, आज मॉर्निंग में हमें सर्कुलर आ चुका है जिसमें सारे डिटेल्स आ चुके हैं Exam form से रिलेटेड। लास्ट तक दोस्तों आप लोगों को वीडियो देखना है, बिकॉज हर एक पॉइंट मैं डिस्कस करूंगा जो कि लिंक्ड रहने वाला है। तो ऐसा ना हो कि आप लास्ट लास्ट का पोर्शन देखें और फिर स्टार्टिंग में फिर से वही कंफ्यूज हो जाए और फिर आप मुझे चैट बॉक्स में चैट करें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको वीडियो पूरी तरीके से देखना है। मैं सारे केसेस कवर कर दूंगा और उसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो फिर आप कमेंट बॉक्स में अपना क्वेरी पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको कोई भी क्वेरी ना आए। तो आज जो सर्कुलर मिला है दोस्तों, उसके हिसाब से अब एकदम चीज़ें क्लियर हो चुकी है कि सिर्फ फाइनल ईयर के बच्चों की ही एग्ज़ाम होगी और जो फाइनल ईयर के बच्चे जिनका fifth semester, sixth semester, seventh semester के बैकलॉग्स है, सिर्फ उन्हीं की एग्ज़ाम होगी और एट्थ सेमेस्टर की रेगुलर एग्ज़ाम तो होगी। तो टोटल फाइनल ईयर के चार सेमेस्टर की एग्ज़ाम होने वाली है, पाँच, छः, सात, आठ। अब इसमें सिर्फ एक कंफ्यूजन हो सकता है थर्ड ईयर के बच्चों को कि सर हम भी तो फिफ्थ सिक्स्थ वाले, क्या हमारी एग्जाम होगी? नहीं, first year to third year कोई भी एग्जाम नहीं होगी। आप लोग डायरेक्ट आगे प्रमोट कर दिए जाओगे, आपके बैकलॉग्स जो भी है as it is carry forward हो जाएंगे। ठीक है, तो मैं पहले डिस्कस कर लेता हूँ फाइनल ईयर से रिलेटेड चीज़ों को। तो अब मैं जो पार्ट है वो दो चीज़ों में डिवाइड करूँगा, पहले एग्जाम रिलेटेड और फिर रिजल्ट किस प्रकार से आपका होगा या फिर आपका इवेल्युएशन कैसे होगा। तो बीई वालों के लिए मेरे हिसाब से तीन से चार यूनिट की तैयारी रखना चाहिए उन्होंने। मेरे हिसाब से तो चार यूनिट, पहले चार यूनिट जो आपको कॉलेज में पढ़ाए गए हैं उसी के बेस पे एग्ज़ाम होगी। दूसरी चीज़, एमसीक्यू वगैरह ऐसा कुछ नहीं होगा, जो आपका कन्वेंशनल तरीका है बस उसी तरीके से आपकी एग्ज़ाम होगी। उसकी भी डिटेल गाइडलाइंस आ जाएगी कि कितने मार्क की होगी, ठीक है, कौन कितने यूनिट्स होंगे, कितने क्वेश्चंस होंगे, उस क्वेश्चन में कौन से यूनिट को कौन सा यूनिट ऑप्शन होगा, क्या होगा एग्जैक्टली एग्जाम किस प्रकार से होगी, वो थोड़े दिनों में आ जाएगा। तो उसके बारे में जैसे ही वो आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद एक जुलाई से लेकर पंद्रह जुलाई तक एट्थ सेमेस्टर के एग्जाम होगी। सोलह जुलाई से इकतीस जुलाई तक जिनका फिफ्थ सेमेस्टर, सिक्स्थ सेमेस्टर और सेवेंथ सेमेस्टर के जो बैकलॉग्स हैं वो एग्जाम होंगे। ठीक है दोस्तों, प्रोजेक्ट वगैरह के बारे में मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को, आप चिंता ना करें। अब हम लोग आ जाते हैं first year to third year के स्टूडेंट्स के लिए। तो उसमें दो कैटेगरी है, एक बैकलॉग वाले ठीक है, तो कुछ बच्चे जो हैं वो फर्स्ट ईयर के होंगे जिनका कुछ बैकलॉग्स है, वो as it is carry forward हो जाएगा। सेकेंड ईयर वाले उनका भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, थर्ड ईयर वाले उनका भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। सभी बैकलॉग्स कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। बैकलॉग्स का मीनिंग समझ गए ना, आपने एक बार से ज़्यादा बार आप देने के लिए जा रहे हो और आप लोग फेल हो तो वो आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। वो एग्ज़ाम जो है कैरी फॉरवर्ड मीन्स पास नहीं हो जाएंगे आप, उसकी एग्ज़ाम बाद में होगी। Backlog as it is carry हो जाएंगे। ठीक है, आपको कोई लिमिटेशन नहीं होगी कि आप सेकेंड ईयर ऑल क्लियर है तो ही आप फाइनल ईयर में जा पाएंगे, या फिर फर्स्ट ईयर ऑल क्लियर है तो ही आप थर्ड ईयर में जा पाएंगे, या फिर फिफ्टी परसेंट क्रेडिट्स हमारा कंपलसरी है तो ही हम आगे जा पाएंगे। इस प्रकार के कोई रूल्स नहीं होंगे, इसके लिए आप चिंता ना कीजिए। आपके जो भी बैकलॉग एग्जाम है वो नवंबर दिसंबर 2020 में होंगे। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको नोट डाउन कर लेना होगा। और Exam form भरने का मैंने इसीलिए कहा है कि प्रॉपरली भरें, because अभी जो आप Exam form भरोगे उसी के बेस पे आपकी एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर 2020 में होगी। ठीक है, तो आप लोग अपने प्रैक्टिकल ओरल सब प्रॉपरली चेक कर लीजिएगा। तो मेरे ख्याल से अब आपको चीज़ें समझ चुकी हैं। जो बच्चे सेकेंड ईयर में हैं उनके फोर्थ सेमेस्टर के मार्क्स कॉलेज भरेगा। जो बच्चे फर्स्ट ईयर में हैं अभी रेगुलर, उनके सेकेंड सेमेस्टर के मार्क्स कॉलेज इवेल्युएट करके भरेगा। जो बच्चे थर्ड ईयर में हैं उनके भी मार्क्स जो है वो कॉलेज इवेल्युएट करके भरेगा। तो second semester, fourth semester, six semester जो रेगुलर बच्चे हैं उनके मार्क्स कॉलेज फिलअप करेगा, उसका क्राइटेरिया मैं आगे बताता हूँ। ठीक है, सिर्फ रेगुलर, नो बैकलॉग। कोई कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो थर्ड ईयर में उनका फोर्थ सेमेस्टर बैकलॉग है तो वो बैकलॉग की एग्जाम होगी। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो सेकेंड ईयर में और सेकेंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम के बारे में सोच रहे होंगे, तो सेकेंड सेमेस्टर वो बैकलॉग है तो वो अभी आपका आगे होगा। ठीक है, तो वो चीज़ें ध्यान में रखिए। ठीक है, अब इवैल्यूएशन करने के लिए दो चीज़ों में चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट की गई है। एक कि आपका पिछला परफॉर्मेंस, पिछले सेमेस्टर में आपने कैसे परफॉर्म किया था, और दूसरा जो आपने इस सेमेस्टर में क्या-क्या आपने कैसे कैसे परफॉर्म किया है। तो ऐसे दो क्राइटेरिया को लेके college will distribute the things, marks, everything, और फिर you will get the marks. ठीक है, अब देखिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है एफई के लिए और टीई के लिए। एफई और टीई की इस सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम है वो तो होने वाली नहीं है। मार्क्स बच, बच्चों के जो मार्क्स है वो तो कॉलेज भरने वाला है। तो एफ ई से हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग के सेकेंड सेमेस्टर के जो बच्चे अभी रेगुलर में हैं उनके 50% मार्क्स जो होंगे वो उन्होंने जो एग्ज़ाम दी हुई है university की, इनसेम जिसे हम कहते हैं, उसके बेस्ड होंगे, और 50% मार्क्स एंड सेम के बेस पे होंगे। And sem in the sense जो आप लोगों ने अभी परफॉर्म किया हुआ है आपको इंटरनली इवेल्युएट करेगा कॉलेज, ठीक है, सेकेंड सेम से सिर्फ उस हिसाब से आपको मार्क्स दे दिए जाएंगे। Is it clear to all? जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनको जो आपने इन सेम में एग्जाम दिए 50% वेटेज उसको होगा, उसके हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे, और बचे हुए 50% आपने बचे हुए पूरे सेकेंड सेमेस्टर में क्या किया है उसको इवेल्युएट करके आपको मार्क्स दे दिए जाएंगे। तो अब चीज़ यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट ईयर के लिए कोई भी बैक पिछले साल का सेमेस्टर, मतलब पिछले सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं देखा जाएगा, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी। सिमिलरली अगर आप थर्ड ईयर में हैं तो थर्ड ईयर के लिए भी आपको वही चीज़ रखनी है कि 50% जो मार्क्स है वो आपके इनसेम के हिसाब से होंगे, और बचे हुए जो 50% मार्क्स हैं वो आपने इस सेमेस्टर में क्या परफॉर्म किया है उस पर आपको इवेल्युएट करके मार्क्स दे दिए जाएंगे। आपके केस में भी पिछले सेमेस्टर में क्या रिजल्ट है वो नहीं देखा जाएगा, ठीक है। फिर आपके मन में क्वेश्चन आएगा सर फिर कौन से बच्चों के लिए देखे जाएंगे पिछले सेमेस्टर के मार्क्स, तो वो है सेकेंड ईयर के बच्चों के लिए। क्यों ऐसा क्यों है? Because इस सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट्स वो पढ़ रहे हैं उसके इवैल्यूएशन का कुछ भी नहीं हुआ है, नो एग्जाम, university exam. इसीलिए जो भी सेकेंड ईयर के बच्चे हैं उनका 100% जो भी चीज़ रहेगी वो पिछले सेमेस्टर के हिसाब से ही उन्हें मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। जो मैं अभी चीज़ें बता रहा हूँ उसका एकदम डिटेल में शेड्यूल जैसी आ जाएगा, चीज़ें आ जाएगी तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा। अब कुछ मेरे बच्चों के मन में डाउट है कि सर ओरल प्रैक्टिकल का क्या होगा, सबमिशंस का क्या होगा। तो दोस्तों ओरल प्रैक्टिकल अगर आपके बैकलॉग है तो वो कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे, और आपके जो रेगुलर ओरल प्रैक्टिकल्स हैं वो कॉलेज अपने हिसाब से कंडक्ट करवा लेगा, मीन्स वो इवेल्युएट करेगा आपको। शायद बहुत से ऑप्शंस हैं, शायद वो ऑनलाइन भी आपकी कंडक्ट कर सकते हैं। कंडक्शन is not important, वो कॉलेज will decide, college के हाथ में दिया गया है वो कि कॉलेज क्या करेगा। तो सबमिशंस वगैरह ये सब जो है वो कॉलेज डिसाइड करने वाला है, कॉलेज ही मार्क्स देगा, एक्सटर्नल तो नहीं आ पाएंगे।
लेकिन आपका डेफिनेटली जो सेमेस्टर भर में आपने क्या परफॉर्मेंस दिया है, आपका कैसे टाइम टू टाइम सबमिशन था, क्या आप सर को एक्चुअली प्रैक्टिकल परफॉर्म आपने किया है क्या, प्रैक्टिकल स्लॉट में आप जाते थे क्या, ये सारी चीज़ें देखकर आप लोगों को ओरल प्रैक्टिकल की चीज़ें रेगुलर के जो बच्चे हैं उनके लिए इवेल्युएट कर दी जाएगी। सबमिशन से रिलेटेड आप लोगों को कॉलेज से कांटेक्ट करना होगा। अब दोस्तों एकदम इंपॉर्टेंट चीज़ है फाइनल ईयर वालों के लिए प्रोजेक्ट। तो बच्चों आपका प्रोजेक्ट एग्जाम मार्क्स डायरेक्ट नहीं मिलेगा, पूरी तरीके से आपको अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट करना होगा। और जैसे एक्सटर्नल सर आके पिछले साल जिस प्रकार से exams होती थी बच्चों की, उसी प्रकार से प्रॉपर डेजर्टेशन होगा, आप लोगों को प्रॉपर एग्जाम देना होगा, ठीक है। तो मॉडल्स वगैरह जो भी है वो भी आप लोगों को उसकी तरफ ध्यान रख के और वो कंप्लीट कर लेना होगा। बट उसकी एग्ज़ाम जो होगी वो अगस्त के महीने में होने वाली है, इसीलिए I don't think उतनी कोई जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत है, बट आप लोग मोस्टली काम कंप्लीट कर दीजिए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, ज़्यादा आप लोगों को कन्फ्यूज़न नहीं होना है। आप लोगों को जितना मैंने बताया है बस उसी से अभी स्टिक रहिए, और जैसे ही और डिटेल अपडेट आएगी वो मैं आपको पहुंचा दूंगा। तो अगर आज का हम लोग समराइज़ करें तो मैंने Exam form के बारे में आपको बता दिया है कि Exam form सभी को भरना है, लेट हो जाएगा तो भी भरना है, लास्ट डेट ट्वेंटी एट मई है, और वो इनवर्ड दिखने वाली जो चीज़ है वो तीस मई के पहले हो जानी चाहिए। ज़्यादा भी घाई गड़बड़ करके मतलब नहीं है, आप सिर्फ कॉलेज से कांटेक्ट में रहिए अगर आपका इनवर्ड नहीं दिख रहा है तो। Inward word is very much important, pure inward word, ठीक है। कोई भी क्वेरी होगी आप अपने कॉलेज सेक्शन से, स्टूडेंट सेक्शन से कांटेक्ट कीजिए, Exam form से रिलेटेड वो आपकी मदद हंड्रेड परसेंट करेंगे। दूसरा पार्ट में जो मैंने आपको बताया कि एग्ज़ाम किस प्रकार से होने वाली है, तो फाइनल ईयर वालों की विथ बैकलॉग सारे एग्जाम होगी, fifth six seventh semester backlog जो कि सोलह से इकतीस जुलाई के बीच में होगी, और रेगुलर जो है वो एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच में एट्थ सेमेस्टर की एग्जाम हो जाएगी। आपके प्रोजेक्ट्स जो होंगे वो अगस्त में होंगे। First year to third year आप लोगों की कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है, ठीक है। आपके जो भी बैकलॉग्स प्रैक्टिकल ओरल्स जो भी हैं सब्जेक्ट्स वो सब आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे, और वो जो आपको है वो आपको नवंबर दिसंबर में देना होगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है दोस्तों। होपफुली आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप लाइक बटन प्रेस कर दीजिए। ये video most of the students तक पहुंचाइए दोस्तों, आप लोग पहुंचा नहीं रहे हैं।
हज़ार बारह सौ ही बच्चे देख रहे हैं university में, दस हज़ार बीस हज़ार बच्चे हैं कम से कम। तो आप लोगों को हर बच्चों तक ये पहुंचाना है। आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मैं जैसे ही वीडियो कोई अपडेटेड डालूं तो वो आप तक पहुंच जाए। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।